आपसे एक बार आईटी काउंटर्स पे राय जानना चाहेंगे, क्योंकि आ, इस हफ्ते तो नहीं पर हाँ आ, अगले हफ्ते आ, में जो है हम देखेंगे कि आईटी दिग्गज टीसीएस जो है वो क्यू टू नतीजों का आगाज़ करेगा। पर उससे पहले अगर हम कल की बात करें तो कल सेकेंड हाफ में जहां निचले स्तरों से मार्केट ने रिकवर किया, आईटी ने काफ़ी अच्छे तरीके से पार्टिसिपेट किया था और आज वो तेज़ी कंटिन्यू हो रही है। क्या अगले हफ्ते को नज़र में रखते हुए आईटी में कुछ पोजीशंस बनानी चाहिए? क्या कुछ आ, कोई स्टॉक फिलहाल जो आपको पसंद आ रहा हो?
हम देखें तो लॉन्ग टर्म ट्रेंड जो था, ट्रेंड लाइन भी आप देखेंगे डेली चार्ट पे, सो thirty one five, thirty one thousand five hundred का एक आईटी इंडेक्स का एक अच्छा सा सपोर्ट है। और वही हमने देखा कि कल जैसे कि करेक्टिव मूव आया था, but later part of the day वहीं से बाउंस हुआ और आज भी हम एक तेजी देख रहे हैं। सो, आज मैंने चुना है TCS. Actually TCS is looking very positive from here on. एक थोड़ा बुलिश कैंडल भी एक अच्छी सी बनी है दो दिन से और वॉल्यूम भी अच्छा है, which is very likely. So I think 3650 to uh, 3800 के एक ट्रेडिंग टारगेट बन सकते हैं। और इसके अलावा जो मिड कैप आईटी है जैसे कि बिरला सॉफ्ट है, वो भी एक न्यू राउंड ऑफ मोमेंटम uh, दिखा रहा है। So I think and it is a very very strong uh, chart on the whole. So Birlasoft, uh, TCS, uh, in fact even Tech Mahindra, ये सब LTTS, सब में एक हम तेजी देख रहे हैं। सो एक ट्रेडिंग स्ट्रेटजी और एक कैलकुलेटेड रिस्क लेके जरूर, uh, IT stock में निवेश करना चाहिए।
तो आईटी स्टॉक्स में निवेश ज़रूर कर सकते हैं और मौजूदा स्तरों पे टीसीएस काफ़ी आकर्षक लग रहा है वैशाली को।
स्टॉक अब 8% ऊपर आ चुका है। वैशाली, इसके चार्ट्स कैसे लग रहे हैं आपको? आज काफ़ी अच्छी तेज़ी है और पिछले 5 दिनों में अगर देखेंगे तो एक हल्की तेज़ी का मोमेंटम यहाँ पर बना हुआ है लगातार एसआईएस लिमिटेड के स्टॉक में। अपने हाइस के आसपास है, क्या अभी भी एंट्री करने के मौके देख रही हैं आप एसआईएस में?
I would not advise, uh, because already 8% ऊपर है ये स्टॉक चल चुका है and near term resistance, this is one such candle, so 475 का एक रेजिस्टेंस आ रहा है। सो अगर फॉलो ऑन बाइंग यहाँ से होती है 475 तो इसमें एक तेजी का और भी एक तेजी का व्यू बन सकता है, because that would give a further conviction for weekly chart breakout also. So above 479, 480 अगर ये स्टॉक टिकता है तो I think then it is ready for a target of 520। So एक फॉलो ऑन ट्रेड की आवश्यकता है। Above 475, 479 would be a better conviction.
हम्म, ठीक है, तो 479 के आसपास आए तब यहाँ पर कुछ रणनीति क्लियर बना सकते हैं। अभी फिलहाल अवॉइड करिए एसआईएस लिमिटेड को। चलिए अब आगे।